वो छोटे से लेकर के बड़े तक हर किसी का सम्मान करती है, अपना है कि पराया, हर किसी को मान देती है, कभी झूठ नहीं बोलती, हमेशा सच का ही वो साथ देती है। धर्म की बात हो, कर्तव्य की बात हो, या फिर बात हो घर परिवार के सम्मान की, वो वो है जो दूसरा कोई नहीं, वो वो कर देती है जो दूसरा कोई सोच भी नहीं सकता। वो कभी गलत हो ही नहीं सकती, हर कोई यही मानता है। उसका दुश्मन हो के उसका कोई अपना, हर कोई जानता है कि देवी अहिल्या कभी गलत नहीं हो सकती, वो हमेशा सही काम करती है और सही का ही साथ देती है, सच्ची होती है और सच को ही हमेशा वो मान देती है। मगर मगर यहाँ पर द्वारकाबाई साहेब को अनजाने में देवी अहिल्या ने सही करार दे दिया है और गौतमा बाई सरकार का अनादर कर दिया है, उनके कहे की अवहेलना कर दी है, बेशक ना चाहते हुए, मगर देवी अहिल्या ने आज वो काम कर दिया है जो कोई नहीं चाहता था कि वो करे। हरकुबाई भी नहीं चाहती थी, खुद देवी अहिल्या भी नहीं चाहती थी और गौतमा बाई सरकार तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि देवी अहिल्या ऐसा कर देगी। जी हाँ, देवी अहिल्या ने अनजाने में ना चाहते हुए मजबूरी वश युवराज खंडेराव के कहने पर दरबार में कदम रख दिया है और यहीं से गौतमा बाई सरकार के मन में जो डर था वो और ज़्यादा पुख्ता हो गया है। द्वारका बाई साहिब ने कहा था कि वो राजपाट में अब भी हिस्सा लेगी और क्योंकि गद्दी का उसको चस्का लग गया है तो वो नहीं छोड़ेगी गद्दी को, राजपाट के कार्यों के लिए दरबार में आएगी। और यहाँ पर गौतमा बाई सरकार ने मना किया था, देवी अहिल्या ने हामी भरी थी कि वो दरबार में नहीं आएगी, मगर फिर भी वो दरबार में आ गई है और द्वारका बाई साहेब ने जो कहा था अब बात ध्यान में आ गई है, अच्छे से खटक गई है दिल में, दिमाग में गौतमा बाई सरकार के। उन्होंने थोड़ी देर पहले हरकुबाई से कहा कि देखो चाल देखो युवराज खंडेराव की, उसने मतलब कि समस्या का हल ढूंढ लिया है, उसकी चाल में आत्मविश्वास दिखाई दे रहा है, मगर उनके होश उड़ जाते हैं जब हंसी जो है वो गायब हो जाती है, चिंता की लकीरें चेहरे पर आ जाती है, माथे पर डर आ जाता है कि ये क्या हो रहा है जब वो देखती है कि देवी अहिल्या युवराज खंडेराव के पीछे पीछे आ रही होती है दरबार में। और जो युवराज खंडेराव की चाल में उनको आत्मविश्वास नजर आया था वो आत्मविश्वास युवराज खंडेराव की सोच में नहीं था, वो उनके दिल में था जो देवी अहिल्या के नाम से आया था। देवी अहिल्या के कदम उनके कदमों के पीछे पीछे थे, बेशक पीछे थे, मगर यहाँ पर डर गई है गौतमा बाई सरकार के देवी अहिल्या ने उनकी बात नहीं मानी, निरादर कर दिया उनका, उनकी अवहेलना कर दी है, उनके कहे का मान नहीं रखा। और जो डर था कि युवराज खंडेराव की गद्दी कहीं देवी अहिल्या ना ले ले, वो और ज़्यादा पुख्ता हो गया है। यहाँ पर उनको डर है, बेशक निर्णय युवराज खंडेराव ले, मगर किसके नाम आएगा। देवी अहिल्या के आने के बाद में निर्णय ले पाए युवराज खंडेराव। पहले वो दरबार को स्थगित किया उन्होंने, मगर निर्णय नहीं ले पाए थे। देवी अहिल्या जैसे आई निर्णय आ गया और यहीं से यहीं से कड़वाहट का बीज उग जाएगा। बेशक देवी अहिल्या इस समस्या का निदान कर दे जो युवराज खंडेराव जिस समस्या में फंसे हैं अभी, क्योंकि न्याय करना चाहते हैं मगर न्याय कर नहीं पा रहे हैं, नियम तोड़कर न्याय करना नहीं चाहते क्योंकि करने नहीं दिया जा रहा। गंगूबा तात्या ने मना कर दिया है कि नियम नहीं तोड़ सकते, कानून के दायरे में ही काम करना है आपको। तो क्या करें? सामाजिक परंपराओं को और सामाजिक संबंधों को बड़े अच्छे से समझती हैं देवी अहिल्या, इसलिए उन्होंने देखा कि देवी अहिल्या ही इसका निवारण कर सकती है, समस्या का निवारण कर सकती है। वो ले आए देवी अहिल्या को दरबार में, मगर उनकी सासूबाई नहीं चाहती थी, तो कड़वाहट लाजमी है। और तो क्या समस्या का निदान करने के बाद में देवी अहिल्या अपनी सासूबाई का जो अभी चेहरा हो गया है उसको दोबारा से मुस्कुराहट में बदल पाएगी, खुशी उनके चेहरे पर रौनक जो है खुशी की वो लौटा पाएगी, वो आत्मविश्वास के हाँ युवराज खंडेराव ही गद्दी के असली उत्तराधिकारी हैं, वही गद्दी पर बैठेंगे, उन्हें गद्दी का या राजपाट का कोई लोभ नहीं है देवी अहिल्या को। देवी अहिल्या अपनी सासूबाई को क्या ये विश्वास दिला पाएगी, ये देखने वाली बात रहेगी। बेशक वक्त लगेगा, मगर देवी अहिल्या विश्वास दिला देगी उनकी सासूबाई को कि वो सिर्फ और सिर्फ उनकी सुनवाई है और युवराज खंडेराव की पत्नी है और बस इतनी ही वो बने रहना चाहती है।